Hello friends, आज हम बात करेंगे neet 2020 के expected cut off के बारे में कि जो neet 2020 की स्टेट वाइज cut off है वो कितनी जाने वाली है, ऑल इंडिया कोटा की cut off कितनी जाने वाली है। तो हम हर स्टेट की बात करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल मैं इस वीडियो के अंदर उड़ीसा स्टेट की बात करूँगी कि उड़ीसा स्टेट के अंदर कैटेगरी वाइज cut off कितनी जाने वाली है और कितने आपके मार्क्स बन रहे हैं, मार्क्स के अकॉर्डिंग आपका रैंक कितना आ सकता है। इस वीडियो में हम इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले अगर मैं बात करूं ऑल इंडिया कोटा की, तो आपको पता है टू टाइप का रिजर्वेशन होता है, एक ऑल इंडिया कोटा होता है, एक स्टेट वाइज कोटा होता है। तो जो ऑल इंडिया कोटा होता है वो 15% सीट रिजर्व करता है और जो आपका स्टेट वाइज कोटा होता है उसके थ्रू 85% रिजर्वेशन होती है, ठीक है। तो अगर मैं कैटेगरी वाइज बात करूँ तो सबसे पहले अगर जनरल कैटेगरी की बात की जाए तो जनरल कैटेगरी में ऑल इंडिया कोटा की cut off कितनी जाने वाली है, 600 टू 610। आपको बहुत हाई लग रही होगी, लेकिन ऑल इंडिया कोटा में जो cut off होगी वो हाई जाएगी कंपेयर देन स्टेट वाइज, ठीक है। तो देखिए 600 टू 610 आपकी उड़ीसा की all India quota cut off जाने वाली है। और जो आपका रैंक होगा, अगर आपके इतने मार्क्स आते हैं तो आपका रैंक वन टू ट्वेल्व थाउजेंड के बीच लाई करेगा। नेक्स्ट यदि मैं एससी कैटेगरी की बात करूं तो एससी कैटेगरी की cut off कितनी जाने वाली है, 490 टू 500। इतनी cut off आपकी जाएगी जाएगी, इससे बिलो आपकी नहीं जाएगी, इससे अबव ही आपकी जाएगी है। और अगर मैं रैंक की बात करूं कि आपके अगर इतने मार्क्स आते हैं तो रैंक कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा, वन टू सेवेंटी थाउजेंड तक आपका रैंक लाई करेगा, ठीक है। नेक्स्ट यदि मैं एसटी कैटेगरी की बात करूं तो एसटी कैटेगरी के अंदर जो आपकी cut off जाने वाली है वो कितनी जाएगी, 470 टू 480। और अगर इतने मार्क्स आते हैं तो आपका रैंक क्या होगा, वन टू नाइन्टी थाउजेंड के बीच आपका रैंक लाई करेगा, ठीक है। तो ये थी आपकी ऑल इंडिया कोटा की cut off. अब यदि मैं स्टेट वाइज कोटा की cut off की बात करूँ कि स्टेट कोटा का कितना होगा उड़ीसा के अंदर, तो देखिए जो आपका स्टेट कोटा होगा, स्टेट कोटा में रिजर्वेशन कितना होता है आपका, 85% रिजर्वेशन होगा। इसका मतलब क्या है कि उड़ीसा स्टेट के जो कॉलेज है उनके अंदर 85% जो सीट्स होगी वो तो उड़ीसा स्टेट के ही स्टूडेंट्स की होगी और 15% जो सीट होगी वो ऑल इंडिया की होगी, मतलब बाकी जितने भी स्टेट है उन सब के स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ओके, अब मैं अगर कैटेगरी वाइज बात करूँ तो सबसे पहले अगर जनरल कैटेगरी की बात की जाए तो इसकी cut off कितनी रहने वाली है, ट्रिपल फाइव टू फाइव सिक्सटी। इसके मिड आपके cut off जो है वो लाई करने वाली है या इससे अबव आपकी लाई करेगी। और अगर इतने मार्क्स आपके बनते हैं तो आपका रैंक कितना होगा, वन टू थर्टी थाउजेंड के मिड आपका रैंक होगा। नेक्स्ट यदि मैं बात करूँ एससी कैटेगरी की, तो एससी कैटेगरी की कट ऑफ कितनी रहने वाली है? 457 टू 462। और अगर आपके इतने मार्क्स बनते हैं तो आपका रैंक कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा? वन टू वन लाख तक आपका रैंक लाई करेगा। नेक्स्ट है एसटी कैटेगरी। एसटी कैटेगरी में की कट ऑफ कितनी रहने वाली है? 335 टू थ्री, थ्री फोर्टी फाइव। और आपका रैंक कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा? वन टू टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक आपका रैंक लाई करेगा। ठीक है, तो ये थी उड़ीसा स्टेट की कट ऑफ। और भी स्टेट्स की कट ऑफ मैं अपने चैनल के ऊपर ऑलरेडी डाल चुकी हूँ और कुछ स्टेट्स जो रिमेनिंग है, जो डले नहीं है, अगर आपको चाहिए कि इस पर्टिकुलर स्टेट की भी कट ऑफ हमें चाहिए, ऑल इंडिया कोटा के बेसिस पर कितनी कट ऑफ होगी, स्टेट वाइज कोटा के बेसिस पर कितनी कट ऑफ होगी, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर कोई डाउट होता है तो भी कमेंट कीजिएगा, वहाँ से आपको आंसर ज़रूर मिलेगा। ठीक है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you friends.